हेलो, नमस्कार। टमाटर तो आप सभी लोग खाते हैं, लेकिन आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ टमाटर के औषधीय फायदे। ये देखिए, ये काफ़ी सारे टमाटर मैं लेके आया हूँ और आज आपको इन टमाटर के ऐसे औषधीय गुण बताऊँगा, ऐसे फ़ायदे बताऊँगा कि आप टमाटर के दीवाने हो जाएँगे। भले ही अस्सी रुपये किलो टमाटर मिले तब भी आप इसको लेकर खाएँगे। तो अभी तो टमाटर बहुत ही सस्ता है, बीस रुपये किलो, पंद्रह रुपये किलो में टमाटर बहुत आसानी से मिल रहा है। तो हम ये टमाटर लेके आए हैं और आज इसके फ़ायदे हम आपको बताने वाले हैं। जब इसके फ़ायदों को आप जानेंगे तो आप भी कहेंगे, वाह, क्या आपने बहुत अच्छी जानकारी दी है। तो चलिए इसकी पूरी जानकारी देखते हैं। तो इन टमाटर की सबसे खास बात है कि यह खट्टा मीठा होता है और साथ में काफ़ी सारे इसके औषधीय गुण भी हैं। देखने में छोटा होता है, लेकिन इसके गुण बहुत ही बड़े होते हैं। इसके बहुत सारे फायदे हैं। ये बहुत सारी बीमारियों को जड़ से मिटा सकता है। यह आपको कैंसर, टीबी की बीमारी से लड़ने में मदद करता है। यदि आप रोजाना एक टमाटर खाते हैं तो आपका शरीर स्वस्थ और सुरक्षित रहता है, क्योंकि इसमें ऐसे गुण पाए जाते हैं जो बीमारियों को फैलने वाले रोगाणु से लड़ते हैं और आपके शरीर को शक्ति प्रदान करते हैं, आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं। भारतीय पकवानों में टमाटर को एक विशेष रूप में प्रयोग किया जाता है। इसे सब्जी बनाने से लेकर सलाद के रूप में, सूप के रूप में, चटनी के रूप में, यही नहीं, इसे सुंदरता के लिए भी प्रयोग किया जाता है। इसके बिना भारतीय रसोई अधूरी मानी जाती है। यह एक प्राकृतिक का वरदान है। आयुर्वेद में भी इसके बहुत सारे गुण बताए गए हैं। यह खाने को स्वादिष्ट बनाने के साथ साथ आपकी शरीर की शक्ति को बढ़ाने में मदद करता है। यह सब्जी एक फल के रूप में भी उपयोग की जाती है। यह प्रकृति में अम्ल, मधुर, खाने को जल्दी पचाने वाला, खून की कमी को दूर करने वाला, खून को सुख शुद्ध करने वाला, यानी कि रक्त शुद्धि में काम आने वाला और आँखों की रोशनी को बढ़ाने वाला होता है। टमाटर की पहचान कराने की मुझे आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हर भारतीय इसको अच्छी तरह जानता है। और ये टमाटर आप 12 महीने ही खरीद कर खा सकते हैं। सितंबर से मार्च महीने तक ज़्यादा फलता फूलता है।
टमाटर के रासायनिक संगठन की हम बात करें तो यह इसमें टार्टरिक अम्ल, क्लोरोजेनिक अम्ल, लाइको, पासिकोनिक, टायरो, टायरोजिन, क्लासेरिटिक, कैल्शियम, मैग्नीशियम आदि पाए जाते हैं। कुछ क्षेत्रों में इसको अलग नाम से भी जाना जाता है, जैसे कि तमिल में कटुकली, नेपाली में गोला भेड़ा, मराठी में बेलबंगी और बंगला में टमाटर, गुजराती में तामेटा। हो सकता है आप इससे किसी और नाम से जानते हो, आप अपनी भाषा का कमेंट द्वारा ज़रूर बताएँ। संस्कृत में रक्त वृत्तांतक, हिंदी में टमाटर, गुड़, बेगन, बिलायती बेगन, इंग्लिश में टमाटो और इसका अन्य भाषाओं में और भी नाम है। तो आप अपनी जानकारी बढ़ाने के लिए आप अपनी भाषा का उपयोग किस भाषा में इसको उपयोग करते हैं, मतलब आप इसको किस भाषा में जानते हैं, कमेंट द्वारा बताइएगा। अब चलिए बात करते हैं कि टमाटर से कौन-कौन से बीमारियों को दूर किया जा सकता है, इसका किस प्रकार से हमें यूज़ करना है। टमाटर सूजन को दूर करने के लिए उपयोग किया जा सकता है। यह गले की सूजन को दूर करता है। ठंड लगने पर यदि गले में दर्द हो रहा है तो लाल टमाटर के फल का काढ़ा बनाकर लगभग 10 से 30 एमएल की मात्रा में पानी में पिलाने से गले की सूजन में आराम लगता है। टमाटर के रस में पानी मिलाकर यदि गरारा किया जाए, गरारे की जाए तो इससे मसूड़ों की जो सूजन होती है वो ठीक हो जाती है और मसूड़ों में दर्द होने की समस्या, रक्त निकलना, उसमें भी राहत मिलती है। जिन व्यक्तियों को सांस लेने में तकलीफ होती है, सांस फूलती है, तो वह टमाटर का उपयोग करके लाभ ले सकते हैं। बहुत ही गुणकारी फायदे मिलते हैं। 10 से 15 मिलीलीटर टमाटर के फल के रस को सूप में मिलाकर एक चम्मच हल्दी हरिद्रा मिलाकर सेवन करने से श्वास रोग, सांस फूलने की समस्या में लाभ मिलता है। जिन लोगों को भूख कम लगती है वह टमाटर का उपयोग कर सकते हैं। टमाटर के कच्चे खाने से भूख बढ़ती है। टमाटर में प्याज, और अन्य चीज़ों को मिलाकर भी लिया जा सकता है। सलाद के रूप में आप इसका इस्तेमाल करते हैं, जिससे कब्ज की समस्या दूर होती है। इसको भूनकर सेंधा नमक और काली मिर्च मिलाकर चूर्ण बनाकर सेवन करने से टमाटर के आपको औषधीय लाभ मिलते हैं। जिन व्यक्तियों को कब्ज की समस्या बनी रहती है, वह टमाटर का उपयोग कर सकते हैं। टमाटर का सूप का उपयोग करें। टमाटर में काली मिर्च और सेंधा नमक मिलाकर सेवन करने से पित्त के बढ़ने की बीमारी ठीक होती है, कब्ज समस्या ठीक होती है, आमाशय तथा आंतों की जलन में आराम मिलता है तथा 10 से 20 ml मात्रा में इसके रस को पकाकर सेवन करने से रुका हुआ कब्ज ठीक हो जाता है। जिन लोगों को खाना हजम ठीक से नहीं होता है, वह टमाटर के साथ सेंधा नमक और काली मिर्च मिलाकर सेवन करते हैं तो इससे अजीर्ण की समस्या ठीक होती है। चेहरे के दाग धब्बे दूर करने के लिए टमाटर को कुचल कर उसका पेस्ट तैयार करें और उस पेस्ट को मुंह के दाग धब्बों पर लगाते हैं तो चेहरे का रंग साफ होता है तथा त्वचा पर चमक आती है। जिन व्यक्तियों को कील मुहासे होते रहते हैं, यौवन अवस्था में कील मुहासे ज़्यादा होते हैं तो टमाटर के पत्तों को पीसकर चेहरे पर लगाने से कील मुहासे दूर होते हैं तथा त्वचा की बीमारियां भी दूर होती हैं। देखिए, जो झाइयाँ पड़ जाती हैं एक अधिक उम्र के बाद, उनको दूर करने के लिए टमाटर के पत्तों को पीसकर लगाने से लाभ मिलता है। टमाटर के पत्तों को पीसकर यदि आप घाव, झाइयाँ या सूजन वाले स्थान पर लगाते हैं तो भी आराम मिलता है। टमाटर के रस में कपूर और नारियल का तेल मिलाकर सिर पर लगाने से सिर दर्द की समस्या ठीक हो जाती है। यदि आप अधिक तनाव महसूस करते हैं तो टमाटर के जूस में थोड़ी सी शक्कर मिलाकर सेवन करने से यह मानसिक और शारीरिक शक्ति को बढ़ाता है और अवसाद तथा नींद न आने के कारण जो होते हैं उनको दूर करता है और अच्छी नींद लाता है। तनाव दूर तनाव दूर दूर करने में यह बहुत ही अच्छा फ़ायदा दिखाता है। देखिए, टमाटर का एक बहुत ही अच्छा गुण है। टमाटर बुखार को भी दूर करने में मदद करता है। टमाटर का सेवन करने से या टमाटर सूप का सेवन करने से, घर पर बना हुआ टमाटर सूप होना चाहिए, उसका सेवन करने से बुखार में आराम मिलता है। और जिन लोगों को अधिक प्यास लगती है उसमें भी टमाटर का सेवन करने से अधिक प्यास की समस्या ठीक हो जाती है।
जिन लोगों को हमेशा पेट गड़बड़ रहता है, वह टमाटर का सेवन करें और टमाटर के रस में या टमाटर के ऊपर कुटकी चूर्ण बुरबुराकर सेवन करने से दस्तों की समस्या, अल्सर, अतिसार आदि में लाभ मिलता है। देखिए, इसके पत्ते उबालकर उसका लेप बनाकर यदि आम बात तथा आम रक्त पर या गठिया पर लगाया जाए तो लाभ मिलता है। जोड़ों के दर्द में भी यह टमाटर का उपयोग किया जा सकता है। इसकी जड़ और पत्तों को पीसकर यदि दर्द वाली स्थान पर लगाया जाए, गठिए के दर्द पर लगाया जाए, जोड़ों के दर्द पर लगाया जाए तो लाभ मिलता है। टमाटर के पत्ते बहुत ही गुणकारी होते हैं, ये सूजन को दूर करते हैं, रोम छिद्र को दूर करते हैं और यदि त्वचा में किसी प्रकार की कोई समस्या है तो इसके पत्तों को पीसकर लगाना चाहिए। अब बात करते हैं मधुमेह के लिए। आजकल मधुमेह की समस्या बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, जिसे डायबिटीज़ भी कहा जाता है। यदि आप इसको नियंत्रण करना चाहते हैं तो टमाटर का सेवन नियमित करने लगें। इसके कच्चे टमाटर खाने से, लाल पके हुए टमाटर खाने से आपको बहुत ही अच्छा फ़ायदा देखने को मिलेगा। जिन व्यक्तियों को बाल झड़ने की समस्या है तो वह टमाटर के रस में नारियल का तेल और कपूर मिलाकर लगाते हैं तो बालों की झड़ने की समस्या में लाभ मिलता है। शारीरिक कमजोरी को दूर करने के लिए टमाटर के फल के रस में शक्कर मिलाकर सेवन करने से शरीर में एनर्जी आती है। जो महिलाएँ गर्भवती हैं, वह टमाटर का नियमित सेवन करने से उनके शरीर के अंदर विटामिन सी का स्रोत पूरा हो जाता है और तथा अत्यधिक मात्रा में आयरन भी इन टमाटर से लिया जा सकता है। सर्दी जुकाम खांसी में टमाटर का उपयोग किया जा सकता है, क्योंकि इसके अंदर भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है जो रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाता है और कफ के कारणों को कम करने में मदद करता है। मोटापे से परेशान व्यक्ति यदि टमाटर का नियमित सेवन करे तो उसके शरीर से अनावश्यक चर्बी चर्बी धीरे धीरे कम होने लगती है। छोटे बच्चों के विकास में आप टमाटर का रोज सेवन कराएँ, इसमें काफ़ी भरपूर मात्रा में पोषक तत्व पाए जाते हैं। यह आपकी हड्डियों को मजबूती प्रदान करता है, इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है, जो हड्डियों की मजबूती प्रदान करने में मददगार है। ब्लड प्रेशर वाले लोग रोगी इस टमाटर का उपयोग करके ब्लड प्रेशर की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। यह आपके हार्ट के लिए भी बहुत ही उत्तम औषधि है। प्राकृतिक रूप से टमाटर खाने से हृदय रोगी होने से बचा जा सकता है। कई कारणों में इसका नियमित उपयोग करने से कैंसर जैसी बीमारियों से भी छुटकारा मिलने की संभावना है। आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए टमाटर एक उत्तम औषधि है या सब्जी है या फल है, आप बोल सकते हैं। इसके पत्ते, फूल, जड़, तना सभी का औषधीय प्रयोग किया जाता है और टमाटर का किसी भी प्रकार से नुकसान नहीं होता है। कोई भी रोगी निरोगी सभी व्यक्ति इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यह जानकारी हमने आयुर्वेदिक ग्रंथों के आधार पर और डॉक्टरों की सलाह अनुसार बताई है। इसमें हमारा किसी प्रकार का गलत जानकारी देने का उद्देश्य नहीं है। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।